नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, कुंभ राशि के लिए जून का महीना कैसा रहने वाला है उसकी जानकारी देने का प्रयास करते हैं। आप इसको सुनिए, समझिए, अपने जीवन में उतारिए तो इससे आपको लाभ ही होगा। तो कुंभ राशि राशि के ऊपर ही शनि विद्यमान है। थोड़ा सा आपको हठी और जिद्दी बनाएंगे, क्रोधी भी बनाएंगे, अड़ियल स्वभाव ये जो है आपको कुछ नुकसान ना दे दे, इसलिए किसी भी बात पर अड़े ना, जिद ना करें तो मान को बढ़ाने वाला, सम्मान को बढ़ाने वाला महीना है। हर प्रकार से मान सम्मान की आपको प्राप्ति हो, लेकिन इस शनि की दृष्टि, तृतीय दृष्टि आपके तृतीय स्थान के अंदर है। तृतीय स्थान मित्रों का है, भाइयों का है, तो वहाँ पर मित्र और भाइयों के बीच में आपके साथ कुछ विवाद, कुछ झगड़ा, कुछ अनबन ये हो सकती है। पत्नी का स्वास्थ्य गिर सकता है, पत्नी के स्वास्थ्य साथ जो है आपका व्यवहार मधुर ना रहे, ऐसा कुछ कारण बन सकता है। राजकीय कामों के अंदर भी शनि जो है कुछ उथल पुथल मचा सकते हैं, इसलिए शनि की शांति करें, शनि का दान करें, शनि के मंत्र का जाप करें, हनुमान जी की उपासना करें। बृहस्पति और राहु ये आपके तृतीय स्थान के ऊपर विद्यमान हैं, तो ये मिला जुला फल देंगे। इनकी दृष्टि सप्तम स्थान में है, तो दैनिक व्यापार का है, साझेदार का है, पत्नी का है, इनके बीच के अंदर मिला जुला फल प्राप्त होगा। कुछ वैमनस्य भी होगा तो वो सुधर भी जाएंगे। व्यापार के अंदर कुछ उतार चढ़ाव भी होगा, लेकिन बैलेंस में आ जाएगा। भाग्य के अंदर, भाग्य वृद्धि के अंदर भी ये जो है सहायक भी होंगे, तो राहु के द्वारा रुकावट भी पैदा होगी। तो ये मिश्रित फल इस महीने के अंदर आपको प्राप्त होंगे। बाकी दैनिक राशि फल के अनुसार आपको सारा महीना आपको चलना है, चलने का प्रयास करना है। सबसे पहली बात है कि 1, 2, 3, 4, 5 और 6 तारीख, ये तारीखें आपको अच्छा लाभ देने वाली है, सुख देने वाली है, उन्नति देने वाली है, प्रमोशन देने वाली है, इज्जत और सम्मान देने वाली है, कहीं भी विजय देने वाली है। 7-8 तारीख को सावधानी की आवश्यकता है। कोई भी इन्वेस्टमेंट ना करें, देन लेन ना करें। अगर देन लेन किया तो पैसा डूब सकता है। देना है, चुकाना है तो चुकाइए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन किसी को उधार देना या कहीं इन्वेस्ट करना, ये काम इस समय पर मत करना। और नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह, ये सात दिन आपके लिए, परिवार के लिए बहुत ही अच्छा माहौल बनाने वाला है। क्या कोई ऐसा नया कार्य होगा जिससे पूरा परिवार आपका नाच उठेगा या नाचता रहेगा? उसके अंदर क्या जो है परिणाम प्राप्त हो सकते हैं, अच्छे समाचार हो, समाचार प्राप्त हो सकते हैं, कोई सगाई संबंध हो सकते हैं, घर के अंदर कोई उत्सव हो सकता है, कोई शादी ब्याह हो सकता है। तो इसमें सब लोगों का तालमेल बढ़िया इसके अंदर बन करके चलेगा। सोलह सत्रह तारीख जो है उसके अंदर आपको थोड़ा संभलना होगा। कोई अकारण चिंता उत्पन्न हो सकती है, कोई गलत समाचार की प्राप्ति हो सकती है, तो उससे आप चिंतित रह सकते हैं। अठारह, उन्नीस, बीस तारीख ये आपके लिए, पढ़ने वालों के लिए, इंटरव्यू वालों के लिए, एग्जाम देने वालों के लिए और कहीं भी कंपटीशन वालों के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपने पहले से कुछ सोच रखा है तो इन तीन दिनों को आप उसके लिए निश्चित रखिएगा और उसके अंदर अपना लाभ लीजिएगा। इक्कीस बाईस तारीख आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम नहीं देगी। किसी के साथ भी विद्रोह हो सकता है, झगड़ा हो सकता है, दुश्मनी हो सकती है, तो अपने व्यवहार को सुधारें। तेईस, चौबीस, पच्चीस तारीख आपके लिए, मित्रों के लिए, साझेदार के लिए, पत्नी के लिए ये अच्छा परिणाम देने वाले हैं। दैनिक व्यापार में आपको अच्छा लाभ होगा। छब्बीस सत्ताईस तारीख को आपको बहुत सावधान रहना है। इसमें आपका स्वास्थ्य गिर सकता है, आपका अस्वस्थ आप हो सकते हैं, तो कोई भी यात्रा हो तो स्थगित करें, कोई भी नया कार्य आपने करना है तो उसको आगे के लिए स्थगित करें। अब इसके आगे जो आपके तीन दिन हैं, अट्ठाईस, उनतीस और तीस तारीख, ये आपके लिए पूरे के पूरे अच्छे ही जो है परिणाम को देंगी। इसमें कोई ना कोई उन्नति का रास्ता आपको मिलेगा, कोई प्रमोशन का रास्ता मिलेगा, प्रमोशन हो सकता है, कहीं अपॉइंटमेंट हो सकता है, कहीं पर दूसरी जगह आप प्रमोशन पा करके जा सकते हैं, तो ऐसी बातें आपको प्राप्त होंगी। ईश्वर की कृपा, राज्य की कृपा, पिता की कृपा आपको प्राप्त होगी। ईश्वर करे ये पूरा महीना आपके लिए सुखद हो। और बाकी कुछ जानकारी के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय की से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके, और जो भी आप जानना चाहते हैं, जो भी आप सुझाव चाहते हैं, मार्गदर्शन चाहते हैं, वो ले सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि।
राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.